नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel total ज्ञान में। दोस्तों, दीपावली से पहले अपनी ये तीन चीजें अपने पास से दूर कर लें। शास्त्रों के मुताबिक अगर ये चीजें आप अपने पास रखते हैं तो आप भयंकर कंगाली, भयंकर गरीबी और भयंकर दरिद्रता का सामना करोगे। ये तीन चीजें ऐसी कौन सी है जिन्हें दीपावली की रात से पहले पहले अपने से दूर कर लें, नहीं तो दोस्तों जीवन भर आपको पछताना पड़ सकता है। पूरे साल आपको पैसे का मुंह नहीं देखने को मिलेगा, पूरे साल आप गरीबी में भटकते रहोगे। तो दोस्तों, इस तीन प्रकार की चीजों के बारे में जानने के लिए आप यह आज का वीडियो आखिर तक जरूर देखते रहें। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक जरूर कर दें। आप हमारे चैनल टोटल ज्ञान पर नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर दें ताकि आपको हमारे चैनल के माध्यम से ऐसा ही ज्ञान सबसे पहले प्राप्त हो सके। दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि इस दिवाली आपको गरीबी का सामना ना करना पड़े, आपके घर में दरिद्रता के बादल दूर हो जाए, तो आप जय मां लक्ष्मी, जय माता दी कमेंट बॉक्स में अवश्य लिख दें। दोस्तों, हर इंसान दीपावली आने का एक ऐसा उत्साह मनाता है और पूरे साल वो इस दिन की शुभता और इस दिन की खुशहाली के लिए पूरे साल इंतजार करता है। दीपावली के दिन का हर इंसान को बड़ा चाव होता है। दीपावली के दिन घर में नए नए मिष्ठान बनाए जाते हैं, घर में नई नई चीजें लाई जाती हैं, घर में नई नई चीजों के साथ साथ अपने पूरे बदन की साफ सफाई के साथ साथ पूरे घर की भी साफ सफाई की जाती है, क्योंकि दीपावली पर्व ही ऐसा है। दीपावली पर्व हिंदुओं का सबसे बड़ा पर्व है। दोस्तों, हिंदू धर्म शास्त्रों के अनुसार भगवान श्री कृष्णा की कृष्णवाणी के मुताबिक और चाणक्य नीति के अनुसार आज हम आपको मनुष्य की तीन ऐसी चीजों के बारे में बताएंगे जिसे आपको दीपावली आने से पहले अपने से दूर करने में ही आपकी भलाई है। दोस्तों, नंबर 1 पर हिंदू धर्म शास्त्रों में कहा गया है बंद पड़ी घड़ी।
अगर आप अपनी कलाई के ऊपर बंद पड़ी घड़ी का इस्तेमाल कर रहे हैं और वो घड़ी बंद है और आपने अपनी कलाई पर उस घड़ी को बांध रखा है, तो दोस्तों इस दुनिया के सबसे बड़े मूर्ख आप इंसान हैं, क्योंकि जो घड़ी बंद हो जाती है वो आपके भाग्य को वहीं पर रोक देती है। बंद घड़ी भाग्य को रोकने का सूचक मानी जाती है। बंद घड़ी एक अपशगुनता का दूसरा नाम माना जाता है। हिंदू धर्म शास्त्री चाणक्य जी कहते हैं कि जिस इंसान के हाथ में घड़ी बंधी हुई है और वो घड़ी किसी कारणवश या उसमें कोई पानी डल गया है या उसका सेल खत्म हो गया है या फिर वो घड़ी बंद हो गई है, तो आप उस घड़ी को अपने से दूर कर दें, अपनी कलाई से उस घड़ी को उतार फेंकें, नहीं तो वो घड़ी आपका भाग्य खा जाएगी। तो दोस्तों अगर आप भी अपना भाग्य चमकाना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि इस दिवाली आपके घर में खुशियों का माहौल बने और आपके घर की दरिद्रता और गरीबी का नाश हो जाए, तो आप बंद पड़ी घड़ी को अपनी कलाई से जितना जल्दी हो सके हटा दें। इसके बाद दोस्तों हिंदू धर्म शास्त्रों की माने तो आप अपने पांव में पहने जाने वाले जूते जो फट चुके हैं उन्हें जितना जल्दी हो सके अपने शरीर से हटा लें। फटे जूते आपकी दरिद्रता और गरीबी को निहारने का काम करते हैं। इसलिए जिस इंसान के जूते फट चुके हैं और वो उन फटे हुए जूतों को भी दीपावली के दिन पहन लेता है तो माँ लक्ष्मी ऐसे लोगों के घर कभी नहीं आती। दोस्तों अगर आप माता लक्ष्मी को खुश करना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि इस दीपावली माता रानी आपकी हर फरमाइश को पूरा कर दे, तो आप अपने फटे हुए जूतों को अपने से दूर कर लें, नहीं तो ये फटे हुए जूते आपकी किस्मत को खाने का काम करेंगे। आप कितनी भी मेहनत करेंगे आपको इसका फल नहीं मिलेगा। तो दोस्तों अगर आप अपनी मेहनत का फल देखना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि इस दीपावली आपको गरीबी और दरिद्रता का सामना ना करना पड़े, आप अपना पूरा साल खुशियों में गुजारें, तो आप अपने फटे जूतों को अपने से जितना जल्दी हो सके दूर कर लें। इसके बाद दोस्तों हिंदू धर्म शास्त्रों की माने तो तीसरे नंबर पर है, आप अपने फटे हुए कपड़े जिन्हें दीपावली के दिन अपने तन बदन पर पहनते हैं, तो दोस्तों आप फटे हुए कपड़ों के साथ साथ गरीबी और दरिद्रता को अपनी ओर खींच रहे हैं। जिन लोगों की मजबूरी है, जो लोग मजबूर हैं और उनकी बेबसी है, वो फटे कपड़े पहन रहे हैं, वो शास्त्रों में लिखा है कि वो अलग बात है। लेकिन जो लोग जानबूझकर दीपावली के दिन फटे कपड़े पहनते हैं वो लोग साक्षात माता लक्ष्मी का अपमान कर रहे हैं।
ऐसे लोग जो जानबूझकर फटे कपड़े पहनते हैं वो जीवन भर फटे कपड़ों में ही रह जाते हैं। इसलिए अगर आप अपने घर की गरीबी, अपने घर की दरिद्रता का नाश करना चाहते हैं तो आपको अपने तन बदन से फटे कपड़े भी उतारने होंगे और इनकी जगह आप अच्छे और नए कपड़े सिलाकर पहने, जिससे कि देवी देव और माता लक्ष्मी आपसे हमेशा खुश हो जाएं। तो दोस्तों, अगर आप अपने घर की गरीबी और दरिद्रता मिटाना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आपको कभी भी गरीबी के दिन ना देखने पड़े, तो आप ये तीन चीजें अपने शरीर से जितना जल्दी हो सके दूर कर दें, नहीं तो आपको ये दिन प्रतिदिन गरीब से भी और ज्यादा गरीब बना देंगी। तो दोस्तों, इस बात का खास ख्याल रखें कि दीपावली से पहले इन चीजों को अपने से दूर कर दें। तो दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में हमें जरूर लिखें। चैनल टोटल ज्ञान को आप जरूर सब्सक्राइब कर दें ताकि आपको हमारे चैनल के माध्यम से ऐसा ही ज्ञान सबसे पहले प्राप्त हो सके।